रक्षा बंधन रक्षा और बंधन जो की एक धागा होता है बहन अपनी भाई को बांती है और उसकी रक्षा की कामना इस्वर से करती है भाई कुछ गिफ्ट कुछ भी समान अपने बहन को देता है सावन की पुर्णिमा को राखी का तेवहार मनाया जाता है उसा अपनी सहेलियों के साथ राखी लेने बजार गई है बजार में खुब चहलपल है दुकानों में चमकीली चमकीली रंग बिरंगी राखियां सजी है दुकांदार ब्यस्त है ग्राहकों की ततपरता से राखियां दिखा रहे हैं उसा और उसकी सहेली ने भी रंग बिरंगी राखी खर दी वे अपने भाईयों की कलाई पर राखी बाढ़ेंगी भाई भी उन्हें कुछ उपहार देंगे उसा के भाई जमसेतपूर से आने वाले जब कभी सरक पर कुछ आवाज होती उसा दोर कर दरवाजे पर जाती और सरक की ओर देखती भाई को न आते देख वह निरास हो जाती उसा सोचने लगी क्या बात है भाईया अभी तक क्यों नहीं आए आज मैं उनको राखी बांधूंगी उसा को उदास देखकर माने कहा कोई बात नहीं है उसा पहली गारी निकल गई होगी थोड़ी देर में दूसरी गारी आने वाली है परभात जरूर आएगा मा यह कह रही थी की हाथ में अटैची लिए परभात भीतर आ गया भाईया को देख उसा बहुत खुस होती है अब जल्दी से नहा लिजे भाईया देखे आपने कितनी देर कर दी उसा ने परभात से कहा नहा ध्वा कर परभात ने नए कपड़े पहने उसा ने भाई के माथे पर तिलक लगाया और कलाई में राखी बांदी फिर उसने भाई को मिठाई खिलाई परभात ने थाली में रुपे रखे और बहन को प्यार किया उचलती कूधती उसा सहेलियों के साथ खेलने चली गए रक्षा बंधन बहुत पुराना तेवहार है कहते हैं पुराने समय में जब सैनिक युद में जाते थे तब उनकी बहने उनको ललाट पर तिलक लगाती और कलाई पर राखी बांदती थी राखी बांद कर हुए मन ही मन कहती यह राखी मेरे भाई को सब संकटों से बचाए राखी बंधवा कर सैनिक अपने देश की और मा बहनों की रक्षा के लिए प्रान करते थे बहुत समय पहले चित्तोर पर एक महिला सासक करती थी उसका नाम महरानी करनवती था उसके चित्तोर राज पर एक परोषी राजा ने हमला कर दिया चित्तोर की महरानी करनवती अकेली उसका मुकाबला न कर सकी उसने दिल्ली के बादसा हिमायू को राखी भेजकर सहायता के लिए बुलाया राखी मिलते हिमायू ने सब काम छोड़कर अपनी बहन कर्णवती की सहायता के लिए चल पड़ा आज भी रक्षा बंधन के दिन जब बहन अपने भाई को राखी बांती है वह प्रातना करती है राखी उसके भाई को हर संकटों से बचाए भाई बहन से राखी बंधवाता है इसका आर्थ है कि वो हमेशा बहन की रक्षा करेगा इसलिए राखी का बंधन रक्षा बंधन के नाम से भी जाना जाता है और इसलिए इस तेवहार को हम रक्षा बंधन कहते हैं सब्ध है प्रन मतलब कशम, तीलक मतलब टीका, युद मतलब लड़ाई, तेवहार मतलब पर्व, अटैची, छोटा सा बॉक्स, संकट मतलब मुसिवत यहाँ पार्ट आप न्यू एजुकेशन पॉइंट के तरफ से देख रहती धन्यवाद जैहिंच जैभारत